Hello friends, very good morning. स्वागत आपका HOME TUITION चैनल पे। दोस्तों ये रीजनिंग का हमारा प्रैक्टिस मॉक टेस्ट है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले इतना करना चाहूंगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि अन्य विद्यार्थी भी हमारे साथ जुड़ जाएं दोस्तों। और एक बात और है दोस्तों, अभी से थोड़ी देर बाद यानी कि 9 बजे आपको मैथ की मैराथन क्लास मिलने वाली है, जिसमें हम बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने वाले हैं। लगभग 3 घंटे से ऊपर की वो क्लास है, तो आप सभी उसमें जुड़े, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी वो क्लास दोस्तों, ठीक है। तो आप सभी 9 बजे मैथ की मैराथन क्लास में भी जुड़ेंगे दोस्तों, ठीक है। तो अभी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का ही हमारा प्रैक्टिस रीजनिंग के लिए। तो लेते हैं पहला सवाल। तो पहला सवाल आपको कह रहा है कि नीचे दिए गए प्रश्न किसी विशेष पैटर्न पर आधारित है, उसी पैटर्न के अनुसार ज्ञात कीजिए कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पे क्या नंबर आएगा। तो अगर यहाँ पे पैटर्न को देखा जाए तो कह रहा है कि 4 गुणा में 2 गुणा में 6 को लिख रखा है 16 26, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा 3 गुणा में 7 गुणा में 4 को लिखा हुआ है 974। इसी के अलावा दोस्तों 5 गुणा में 6 गुणा में 8 का आपसे पूछा है क्या आएगा। तो अगर यहां पे देखें तो ये 26 तो सेम है, 2 और 6 सेम टू सेम लिखा हुआ है, यहां पे 7 और 4 है, ये भी सेम टू सेम है, लेकिन जो पहला नंबर था ना उसका स्क्वायर करके पहले लिख दिया, यानी केवल पहले डिजिट का स्क्वायर है, बाकी सेम टू सेम अरेंज किए गए हैं। यहां भी पहले नंबर का स्क्वायर करके यहां पे लिख दिया 3 का स्क्वायर 9, यहां पे 4 का स्क्वायर 16 है, आखिरी के 2 नंबर सेम टू सेम है, तो यहां भी कर देंगे। तो यहां पे करेंगे तो भाई 5 का तो स्क्वायर होगा कितना 25, और ये आखिरी के 2 नंबर सेम आएंगे, तो 25 68 इस सवाल का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए इस सवाल का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, यहां पे कह रहा है कि दिए गए विकल्प में, अ, विषम संख्या निकालिए। तो एक है 2308 है ऑप्शन ए, ऑप्शन बी में दे रखा है 3412, ऑप्शन सी दे रखा है 4520 और ऑप्शन डी दे रखा है 6742। अब बच्चे क्या करेंगे, बड़ी संख्याएं देखते हुए घबरा जाते हैं, पता नहीं क्या है क्या नहीं है, कोई स्क्वायर तो नहीं है, कोई क्यूब तो नहीं है, ऐसे नहीं देखना आपको, बिल्कुल बेसिक से आगे बढ़ना है दोस्तों। पहले बेसिक पैटर्न लगा के देखिए, अगर इनसे सवाल सोल्व नहीं होता है तो आपको स्क्वायर क्यूब देखना चाहिए। यहां पे देखें तो सबसे पहले योग देखते हैं, 8 3 11 और 2 13। यहां पे देखें 4 3 7 3 10 दोस्तों, यहां पे 7 6 13 4 15, यानी योग तो वो सबका अलग अलग है, लेकिन यहां पे हमें कुछ नजर आ रहा है। क्या नजर आ रहा है दोस्तों, ये जो 12 है ये पहले 2 डिजिट का क्या मल्टीपल है, तीन गुणा में चार करेंगे तो क्या बारह मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। इसी प्रकार यहां पे जो बयालीस है, क्या छह और सात का मल्टीपल बयालीस होता है? आप कहेंगे सर बिल्कुल। यानी पहले दो नंबरों का जो मल्टीपल है वो आगे लिखा हुआ है, तीन चौक बारह, छह सात बयालीस, और यहां भी देखें तो चार पंजे कितना होता है? बीस होता है। लेकिन यहां पे ऐसा कोई भी मल्टीपल का रोल नहीं है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा कि ये नंबर यहां पे क्या है, अलग है। ठीक है दोस्तों, तो इस सवाल का जो आंसर आएगा ऑप्शन ए आ जाएगा। तेईस जीरो आठ है वो सबसे विषम है, यहां पे ऐसा कोई पैटर्न लागू नहीं होता जो बाकी तीन में लागू होता है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है सवाल आपको समझ में आएगा। और ऐसे ही सवाल आपको कई बच्चे पूछते हैं सर ऐसे ही सवाल आएंगे क्या दिल्ली पुलिस में, और क्या यार कैसे आएंगे आप मुझे बता दो। ठीक है, हर मॉक टेस्ट में चाहे जीके का करवाओ, चाहे मैथ का करवाओ, चाहे रीजनिंग का करवाओ, हर जगह एक ही सवाल होता है, सर ऐसे ही सवाल आएंगे क्या, तो और कैसे आएंगे आप मुझे बताइए। रीजनिंग में यही है, एसएससी का पैटर्न यही है, यही क्वेश्चन आएंगे आपको। ठीक है, तो इनकी प्रैक्टिस करो बस, ज्यादा आपको बैंकिंग का पेपर थोड़ी दे रहे हो, आपकी एसबीआई पीओ का पेपर दे रहे हो, वही बैंकिंग की रीजनिंग आएगी, ये रीजनिंग आने वाली है। ठीक है, तो आप बस लगातार प्रैक्टिस करते रहिए, आप 25 में से 25 नंबर आराम से ले लेंगे। और जो बच्चा ये सोचता है ना, जो फन्ने का होते हैं कुछ लोग कि यही पेपर आएगा तो बहुत आसान है, यही बच्चे हैं जो पढ़ते नहीं और यही सबसे पहले पूछेंगे कि दिल्ली पुलिस की अगली भर्ती कब आएगी, क्योंकि अभी तो पढ़ते नहीं है, फिर अगली की इंतजार करते हैं, इसलिए टाइम है, पढ़ लो अभी भी। ठीक है, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन है, यहाँ पे मिसिंग नंबर का है। अंदर जो क्रॉस में नंबर लिखा हुआ है इसको देखते हैं थोड़ा सा। अंदर क्रॉस में जो नंबर लिखा हुआ है ये है 113, यहां पे है 61 और यहां पे है सत्तानवे। अब 113 को देखें तो इसके पास दो नंबर नजर आते हैं, एक तो ये सात है और एक ये इधर आठ है। ठीक है, इधर देखें दोस्तों तो यहां पे नंबर है पांच और यहां पे नंबर है छह दोस्तों। इसी प्रकार यहां पे देखें तो ये नौ है, यहां पे नौ है और यहां पे चार है, और यहां पे बात करें तो ये बारह है और ये तीन है। अब देखिए ये 113 कैसे बन सकता है, आठ सात छप्पन होते, छप्पन का डबल तो 113 नहीं होता। ठीक है, पांच छंगा तीस, तीस का डबल साठ होता है, तो नौ चौक छत्तीस, छत्तीस का डबल तो बेहतर होता है, तो सत्तानवे तो बहुत बड़ा नंबर है। बात आई समझ में? तो यहां पे क्या पैटर्न हो सकता है दोस्तों, कुछ भी पैटर्न नहीं है, बिल्कुल आसान है। आप ये दो नंबर देखिए, सात और आठ, ठीक है, आप सात का स्क्वायर करके देखिए और आठ का स्क्वायर करके देखिए, तो सात का स्क्वायर आएगा 49, आठ का स्क्वायर आएगा 64। इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या 113 नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा।
यानी सात का स्क्वायर प्लस में आठ का स्क्वायर को जोड़कर 113 अंदर लिखा हुआ है। ठीक वैसे ही आप पांच का स्क्वायर कीजिए और प्लस में छह का स्क्वायर कीजिए तो आएगा 25 प्लस में 36, 25 प्लस में 36 क्या इकसठ नहीं होता है? बिल्कुल होता है। 25 और 36 कितना? इकसठ होता है। इसी प्रकार से यहां पे देखें तो आप 9 का स्क्वायर कीजिए, आप 4 का स्क्वायर कीजिए तो आएगा आपका इक्यासी प्लस में सोलह, तो इक्यासी सोलह कितने होते हैं? 97 होते हैं, जो कि यहां पे लिखा हुआ है। यानी कि नंबर के बाहर जो नंबर है, जो नंबर अंदर बड़ा लिखा हुआ है, इसके साथ में जो कनेक्टेड नंबर है उन्हीं का स्क्वायर का एडिशन करके अंदर लिखा हुआ है। तो सेम काम यहां पे करेंगे हम, 12 का स्क्वायर करेंगे तो 12 का स्क्वायर प्लस में 3 का स्क्वायर करेंगे तो 144 प्लस में 9, तो आ जाएगा सवाल का आंसर 153। तो यहां पे जो खाली स्थान है यहां पे क्या आएगा दोस्तों? 153 आएगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। ठीक है भाई, तो उम्मीद है आपको सवाल ये समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी करके आ जाइए ताकि और भी विद्यार्थी जुड़ जाएं दोस्तों। ठीक है, सपोर्ट करते रहा करो, लाइक लुइक करते रहा करो बिना कहे दोस्तों। ठीक है, इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लेके आते हैं तो आपका भी दायित्व बनता है कि वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हो। ठीक है, लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता है आपका और ना ही शेयर करने का लगता है। शेयर करने से आपसी हमारा जो प्यार है वो बढ़ता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 4 से लेकर 7 तक, यानी अगले जो 4 क्वेश्चन हैं ये क्लासिफिकेशन के हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 4 को देखें तो ऑप्शन ए दे रखा है ई वी, ऑप्शन बी दे रखा है जी टी, ऑप्शन सी दे रखा है जे क्यू और ऑप्शन डी दे रखा है पी एल। तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। आप सभी जानते हैं ई और वी एक दूसरे के विपरीत लेटर होते हैं, अपोजिट लेटर हैं। जी और टी एक दूसरे के अपोजिट है, जयपुर क्वीन ये भी अपोजिट लेटर है, लेकिन पी और एल है ये एक दूसरे के अपोजिट नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी यहां पे क्या हो जाएगा, इन तीनों से अलग हो जाएगा, तो ऑप्शन डी आपका आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन देखें तो यहां पे दे रखा है 8 के आगे 64 लिखा हुआ है, 8 का संबंध 64 से है। ऑप्शन बी में दे रखा है 7 का संबंध 49 से है, ये भी आप समझ चुके होंगे कि क्या है इसका सवाल का आंसर। 6 का संबंध 30 से है और ऑप्शन डी दे रखा है 5 का संबंध किससे है, 25 से। तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि आप सभी जानते हैं 8 का स्क्वायर है वो 64 होता है, 7 का स्क्वायर 49 होता है और 5 का स्क्वायर है वो 25 होता है, लेकिन 6 का स्क्वायर 30 नहीं होता है। तो यही सवाल आपका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखें यहाँ पे ऑप्शन ए दे रखा है 443, ऑप्शन बी दे रखा है 633, ऑप्शन सी दे रखा है 821 और ऑप्शन डी दे रखा है 245। अब यहां पे देखें कि कौन सा अलग आएगा। तो यहां पे क्या कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर आता है? नहीं है। अच्छा, 3 की पावर 6 है, ये 243 होता है, लेकिन ऐसा तो कोई यहां पे पैटर्न है नहीं। तो हम क्या करते हैं, कुछ अलग देखते हैं। जब इस प्रकार का पैटर्न ना हो और संख्या बड़ी हो तो आप इनका सबका योग करके देख लीजिए। योग में हो सकता है कि कोई पैटर्न लागू हो जाए, ठीक है, क्योंकि यहां पे स्क्वायर तो नजर आता नहीं है। 441 होता है, 21 का स्क्वायर 441, ठीक है, लेकिन ये तो 443 लिखा हुआ है, तो ऐसा तो कोई पैटर्न है नहीं। यहां भी नहीं है, यहां भी नहीं। ये, ये 3 का पावर आपको 6 नजर आता है, लेकिन आप इनका योग करके देखिए, आप 4 प्लस में 4 प्लस में 3 करेंगे तो आएगा 11। कितना आएगा दोस्तों? ये 11 आएगा। यहां पे 6 प्लस में 3 प्लस में 3 करते हैं तो आएगा 12। यहां पे 8 प्लस में 2 प्लस में 1 करते हैं तो ये 11 आएगा। यहां पे 4 प्लस में 3 प्लस में 2 करते हैं तो 4 3 7 2 9 आएगा, ठीक है। यहां पे 11 था, यहां पे 12 है, यहां भी 11 है और यहां पे 9 है, ठीक है। ये 245 है दोस्तों, ये 245 लिखा हुआ है, तो ये 245 करेंगे तो ये 11 आ जाएगा। 5 4 9 और 2 11, 245 है। अरे क्या कर रहा हूं मैं, ये है 2 प्लस में 4 प्लस में 5 बराबर कितना आएगा, 11 आएगा। तो हम यहां पे देख पा रहे हैं ऑप्शन ए, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में अंकों का जो योग है वो इक्वल है, 11 है, जबकि ऑप्शन बी में ऐसा नहीं है। तो यही आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, बाजरा, जौ, गेहूं और मूंग। तो आप सभी जानते हैं क्वेश्चन नंबर जो 7 की हम बात कर रहे हैं, तो यहां पे बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्योंकि बाजरा क्या है दोस्तों, एक खरीफ की फसल है, ठीक है। बाजरा क्या है, खरीफ की फसल है, और बाकी जौ, गेहूं और मूंग है ये आपकी रबी की फसलें हैं। तो आंसर क्या जाएगा, बाजरा। यहां पे अलग क्या होगा दोस्तों, बाजरा अलग हो जाएगा क्योंकि वो खरीफ की फसल है, और बाकी रबी की फसल जो सर्दियों में उगाई जाती है, जैसे अभी जो वही चल रहे हैं ना, गेहूं, सरसों, ये क्या है, रबी की फसल है, ठीक है। सर्दी 2 अंकों की है तो रबी भी 2 अंकों की है, ठीक है। खरीफ 3 अंकों वाले हैं तो सारे जिस, जिस फसल का नाम 3 अंकों में आता है वो सारे के सारे क्या है, खरीफ की फसलें हैं। जैसे चावल है, बाजरा है, ये सारे क्या है, खरीफ की फसलें हैं। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल यहाँ पे रिपीटेड सीरीज का है। तो रिपीटेड सीरीज में देखें तो यहाँ पे देखिए A space B space C space A space B C space B space C B, ठीक है। तो एक तो चीज हमें देखो, आप इस सवाल को डायरेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है।
आप इस सवाल को डायरेक्ट कर सकते हो, नहीं तो आप फिर ग्रुपिंग कर लो। तो ग्रुपिंग यहां पे नंबरिंग देखते हैं, तो तीन, तीन छह, तीन नौ, तीन बारह और तीन पंद्रह। अगर ग्रुपिंग पंद्रह की है, यानी लेटर कितने यहाँ पे पंद्रह ही है ना, अरे लेटर तो सही है ना, ये कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन तीन ग्रुपिंग करते, एक दो तीन चार और ये पांच। अब पांच ग्रुपिंग हम करते हैं तो यहां पे आपको नजर आ रहा है कि यहां पे पहला लेटर ए है, यहां भी पहला लेटर ए है, तो हो सकता है यहां भी पहला लेटर आए। यहां पे तीसरा बी है, यहां भी तीसरा बी है, लेकिन यहां भी तीसरा बी है और यहां भी तीसरा बी है, ठीक है। अगर यहां पे बी से पहले सी है तो यहां भी बी से पहले अगर हम सी भरते हैं तो ये बन जाता है ए सी बी, ये भी ए सी बी और यहां पे ए आना चाहिए ए सी बी। अच्छा जी, अगर हम यहां पे पहले दूसरे और चौथे को कंपेयर करें, हमने पहले और तीसरे को देखा, अब दूसरे और चौथे को देखिए, तो यहां पे सी है, यहां पे पता नहीं क्या आएगा, यहां पे सी और बी है, यहां पे बीच में सी है, तो यहां से कोई हिंट है वो नजर आती नहीं है। तो अगर ऐसा नहीं है दोस्तों तो आप फिर कितने ग्रुपिंग करेंगे, यहां पे दोबारा ग्रुपिंग करनी पड़ेगी आपको इस सवाल की, ठीक है। A space B space C space A B C space B space C B. जब तीन तीन की ग्रुपिंग से काम नहीं चलता है और लेटर यहां पे है चार चार आठ चार तीन बारह और तीन पंद्रह, तो पंद्रह लेटर है, तो छह छह की ग्रुपिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। तो छह छह की ग्रुपिंग यहां पे कर लेते हैं, तो तीन तीन छह की ग्रुपिंग हमने कर ली, तीन तीन छह की ग्रुपिंग हमने कर ली और तीसरी। अब देखिए यहां पे पहला लेटर ए है, यहां भी पहला लेटर ए है, तीसरा लेटर यहां भी बी है, यहां भी तीसरा लेटर बी है। अच्छा, पांचवा लेटर यहां भी सी है, लेकिन यहां पे पांचवा लेटर ब्लैंक है, चौथा लेटर सी है, यहां पे ब्लैंक है, ठीक है। अच्छा, यहां पे तीसरा लेटर यहां भी बी है, तो बी से पहले क्या है, सी है। अब यहां पे क्लियर नहीं हो पाएगा कि यहां पे एक के बाद क्या आएगा और यहां पे एक के बाद क्या आएगा, तो यहां पे आपको ऑप्शंस का सहारा लेना पड़ेगा। मतलब कि पहले और चौथे, पहला दूसरा तीसरा चौथा है ना, तो पहला और चौथा लेटर समान होना चाहिए। अब देखिए यहां पे ऑप्शंस में पहला और चौथा लेटर, ऑप्शंस का यहां पे आपको सहारा लेना पड़ेगा भाई दोस्तों, ठीक है। तो यहां पे अगर पहला लेटर यहां पे सी भरते हैं तो यहां भी सी आना चाहिए, ए सी बी ए सी बी, तो यहां भी ए आना चाहिए। अब आप ये चेक कर लीजिए ऑप्शन में कि आपका जो आखिरी लेटर है वो ए फिल होगा, ऐसा किसमें है, केवल ऑप्शन ए में दिया गया है। आप ऑप्शन ए को उठा के देख लीजिए, आखिरी में ए आना चाहिए, वो यहां पे किसमें है, केवल ऑप्शन ए में ऐसा है कि लास्ट लेटर ए फिल किया है, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन ए के अनुसार सी सी B C C A. तो यहां पे सी भर दिया, यहां भी कह रहा है सी भर दो, फिर यहां पे कह रहा है बी भर दो, ठीक है, फिर यहां पे सी है, यहां भी सी भर दो और यहां पे ए भर दो। अब इस सीरीज को देखते हैं, ए सी बी, यहां भी ए सी बी है, यहां भी ए सी बी है, यहां पे double C B, double C B, double C B. बात आ गई समझ में। अब ये पैटर्न है वो नजर आता है। तो ऐसे सवाल में करना क्या है, जब ग्रुपिंग से सवाल ना होते हैं तो थोड़ा सा आपको हिंट का प्रयोग करना पड़ता है। यहां पे तीन तीन से सवाल नहीं सोल्व हो पाता, ठीक है, तो हमने छह छह की ग्रुपिंग कर दी, छह प्लस छह और तीन अलग लेटर रह जाते हैं। तो यहां पे हमने देखा पहला और दूसरा, हर जगह पहला लेटर क्या है, समान है, तीसरा लेटर भी हर जगह बी था, तो इसलिए हमने यहां पे अरेंज कर दिया है ऑप्शंस का सहारा लेके। हमने ये पता कर लिया कि जो सबसे लास्ट लेटर फिल होगा वो ए होगा, तो सबसे लास्ट लेटर ए है वो केवल ऑप्शन ए में दिया गया है, तो इसी को हमने पुटअप करके देखा तो हमारी सीरीज यहां पे कंप्लीट होती नजर आती है, इसलिए ऑप्शन ए ही इस सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। रिपीटेड सीरीज वैसे तो बहुत आसान पूछी जाएगी, लेकिन कभी-कभी कॉम्प्लिकेटेड पूछ ली जाती है, तो वहां पे आपको ऑप्शंस का सहारा ले लेना चाहिए। सभी ऑप्शंस को फिल करके देख लो, पैटर्न आपको नजर आ जाएगा, और जिस ऑप्शंस को फिल करने पर पैटर्न नजर आ जाए वही आपका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, यहां पे डिक्शनरी के अनुसार अरेंज करना है। ऑब्स्क्योर, ऑब्जेक्शन, ऑब्जेक्शन है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्शन है, और ऑब्लिगेशन है, ऑब्लिविजन है। तो यहां पे अरेंज करेंगे शब्दकोश के अनुसार। तो सबसे पहले लेटर कौन सा आएगा? अब देखिए यहां पे आप एक चीज का प्रयोग करिए, ऑप्शन ए, बी और डी में पहला लेटर तीन आना चाहिए, जबकि ऑप्शन सी में पांच आना चाहिए। तो आप तीन और पांच में कंपेयर कर लीजिए कि इनमें पहले कौन सा आएगा, ठीक है, ये भी तरीका है सबसे फास्ट सवाल को सॉल्व करने का। तो तीन में ओ बी जे है और ओ पांच में ओ बी एल है, तो आप मुझे बताइए पहले जे आएगा या पहले एल आएगा? तो पहले जे आएगा, जे के एल, तो पहले जे वाला आएगा, यानी नंबर तीन जो लेटर है वो सबसे पहले आएगा। अब देखिए तीन के बाद क्या है, हर में, यानी ऑप्शन सी है वो तो बाहर हो गया, वो तो आएगी नहीं। अब देखिए ए, बी और डी में तीनों में ही तीन के बाद दो दे रखा है, अब दो के बाद पांच आएगा या चार आएगा ये कंफर्म कर लीजिए। तो चार और पांच में पहले कौन सा आएगा, ओबली, यहां पे आई के बाद जी, चार नंबर में आई के बाद जी है और पांच नंबर में आई के बाद वी है, तो पहले जी आएगा या पहले वी आएगा? तो पहले जी आएगा, यानी कि नंबर चार पहले आएगा और फिर चार के बाद पांच आएगा और पांच के बाद एक आएगा। ये इसका क्रम हो जाता है, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शंस को ही कंपेयर कर लिया, मात्र दस सेकंड में सवाल आपका सोल्व हो जाता है। तीन दो चार पांच एक, यानी कि ऑप्शन डी इस, सॉरी हाँ ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर 10 से 12 तक आपको सीरीज को पूरा करना है। तो क्वेश्चन नंबर जो 10 दे रखा है वो क्या है दोस्तों, उसमें दे रखा है 25, फिर है 36, ठीक है, 25 के बाद 36 है, फिर आपका क्वेश्चन मार्क है, फिर 64 है, फिर 81 है। तो ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों। 25 है, ये 5 का स्क्वायर है, ये 6 का स्क्वायर है, ये 8 का स्क्वायर है, ये 9 का स्क्वायर है। तो जाहिर सी बात है यहां पे क्या आएगा, 7 का स्क्वायर, मतलब कि 49 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, अगला सवाल देखिए 11 नंबर। 11 नंबर सवाल में क्या कह रहा है दोस्तों, 2 है, उसके आगे फिर 3.5 लिखा हुआ है, 3.5 के आगे 5 है, 5 के आगे 6.5 है, फिर 6.5 के बाद 8 है, और 8 के बाद आपसे पूछा है क्या आएगा दोस्तों। तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, आप अंतर निकाल लीजिए। 2 में कितना जोड़े कि 3.5 आ जाएगा, तो आप कहेंगे सर 1.5 जोड़ दीजिए। 2 में जब आप 1.5 जोड़ेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, 3.5 आएगा। 3.5 में फिर से आप 1.5 जोड़िए तो 3.5 और 1.5 कितने होंगे, 5 हो जाएंगे। 5 में आप 1.5 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 6.5 आ जाएगा। 6.5 में 1.5 जोड़ेंगे कितना आएगा, 8 आएगा। और 8 में जब आप 1.5 जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 9.5। तो 9.5 इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, 35 58 52, 35 है, 98 है, 92 है, यहां पे 58 है, 92 है, 134 है और क्वेश्चन मार्क है। तो देखिए कुछ मत कीजिए, जब भी इस प्रकार का सवाल आता है सीरीज का, आपको ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं, सीधे सीधे सोल्व कीजिए, आप अंतर निकाल लीजिए। तो 8 में 5 गई 3 और 5 में 3 गई 2, यहां पे कितने का अंतर दोस्तों, 23 का अंतर है, यस और नो। यहां पे 12 में 8 गई 4 है और यहां पे 8 में 5 गई 3 है, 34 का अंतर है। ठीक है, यहां पे 35 58 में 8 में 5 गई 3, 5 में 3 गई 2, 23 का अंतर था, यानी 35 में 23 जोड़ेंगे तो 58 बन जाएगा। 58 में आप चौ-, 34 जोड़ेंगे तो आपका 92 बन जाएगा। इसी प्रकार यहां पे देखिए 4 में 2 गई 2, 13 में 9 गई 4, यानी 92 में जब आप 42 जोड़ेंगे तो आपका 134 आता है। अब आप कहेंगे सर यहां तो कोई पैटर्न ही समझ में नहीं आ रहा है, तो एक बार फिर से अट-, यहां पे आपने स्टेप 1 कर लिया, स्टेप 1 में कुछ भी नजर नहीं आया, आप स्टेप 2 में चले जाइए। तो स्टेप 2 में जाएंगे तो 23 से 34 हुआ है, कितना प्लस किया दोस्तों, 9 प्लस किया है। 23 में आप <clears throat> सॉरी 11 जोड़ेंगे तो आपका 34 आएगा। अच्छा, 34 से 42 करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, तो 12 में 4 गई 8, यहां पे 8 प्लस करना पड़ेगा। ठीक है, तो आ-, यहां पे देखें तो कोई पैटर्न तो है नहीं यहां पे। <clears throat> 35 से 58 हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, 35 और 23 है यहां पे, यहां पे 34 है, यहां पे 42 है। तो 23 में आपको 11 जोड़ना पड़ेगा तब 34 आएगा, यस और नो। <clears throat> और चौंतीस में आठ जोड़ेंगे तो बयालीस आएगा। अब यहां पे कोई भी निश्चित पैटर्न यहां पे नहीं है दोस्तों, ठीक है। देखो अच्छा यहां पे बत्तीस है यार, ये गलती हम कर रहे हैं, बत्तीस है तो यहां पे आएगा छब्बीस, यहां पे अंतर है छब्बीस का। अब ये सवाल सोल्व हो जाएगा, पैंतीस से गलत होता था तो छब्बीस से चौंतीस हो रहा था, कितना होगा, प्लस आठ हो जाएगा। छब्बीस और आठ चौंतीस है, चौंतीस और आठ है बयालीस, अब बयालीस और आठ कितना होगा दोस्तों, पचास, यानी एक सौ चौंतीस में आप पचास जोड़ेंगे तो एक सौ चौरासी सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। कई बार गलत लिखा जाता है तो फिर सवाल भी टेढ़ा बन जाता है वो, ठीक है। तो यहां पे पैंतीस की जगह कितना है, बत्तीस, और बत्तीस लिखते सवाल तो सोल्व है, बहुत आसान है ये तो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। कह रहा है कि दिए गए शब्दों के लेटर का प्रयोग करते हुए कौन सा शब्द है वो नहीं बन सकता। तो ऑप्शन एक को देखें, सिग्नेचर है, ठीक है, और ऊपर जो दिया गया शब्द है, ठीक है, डिसइंटीग्रेशन है, उसमें कहीं भी यू का प्रयोग नहीं है, और सिग्नेचर में यू का प्रयोग है, मतलब ऑप्शन ए जो है ना, ये सिग्नेचर, सिग्नेचर ही यहीं पे नहीं बन सकता, क्योंकि यहां पे यू का प्रयोग है और यू तो ऊपर है ही नहीं कहीं, ठीक है, तो सिग्नेचर शब्द नहीं बन सकता। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। कैसा किसी सांकेतिक भाषा में पैंट है उसको लिखा हुआ है क्या दोस्तों, सात सौ इकतालीस अट्ठाईस, और उसी सांकेतिक भाषा में कह रहा है कि एक्सल को, एक्सल को लिखा हुआ है तिरानवे पांच सौ छियानवे, ये एक्सल को लिखा हुआ है। और आपसे पूछा है एक्सेप्ट को क्या लिखा जाएगा, उसी सांकेतिक भाषा में एक्सेप्ट को क्या लिखा जाएगा। तो आप मुझे ये बताइए, जो एक्सेप्ट में लेटर प्रयोग हो रहे हैं क्या वो पहले आ चुके हैं? आप कहेंगे सर बिल्कुल ए बी आ चुका है, सी बी, ई बी और पी टी सारे आ चुके हैं। तो जो कोडिंग पहले इनके लिए यूज हुई है वही यहां पे यूज कर देंगे। ये क्या है, नंबर कोडिंग है, ठीक है। तो ए के लिए कौन सा नंबर कोड किया गया है, चार। सी के लिए कौन सा नंबर है दोस्तों, पांच, तो यहां भी पांच, यहां भी पांच। ई के लिए नौ है, नौ है तो यहां भी नौ आ जाएगा। पी के लिए सात है और टी के लिए क्या है दोस्तों, आठ है। तो इस सवाल का जो आंसर आ जाएगा चार सौ पचपन नौ सौ अठहत्तर, यानी कि ऑप्शन सी इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको वीडियो ये पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और साथ बने रहिए दोस्तों। अभी थोड़ी देर में मैथ की मैराथन क्लास भी आने वाली है, तीन घंटे से ऊपर की, तो उसमें भी जुड़ेंगे, ठीक है। अगला सवाल देखिए, एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है और वो पद आपको बताना है, यानी इस सीरीज को पूरा करना है एक प्रकार से। यहां पे दे रखा है A N फिर है सी पी, फिर है ई आर, और फिर आपको बताना है। तो कुछ भी नहीं है तो ए से सी है कितना प्लस है दोस्तों? दो। सी से ई है कितना प्लस है? दो। तो ई से भी दो प्लस कर दो, पांच और दो सात, पहला लेटर यहां पे जी आएगा। यहां पे देखें चौदह से सोलह हुआ है प्लस दो है। अच्छा सोलह से अठारह हुआ है प्लस दो है, तो अठारह से भी प्लस दो कर देंगे तो कितना आ जाएगा? टी। तो सवाल का आंसर आ जाएगा जी टी, ठीक है, जी टी, ऑप्शन डी। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि एक पिता अपने पुत्र से पांच गुना बड़ा है, उसका पुत्र छह वर्ष का है। तो पिता और पुत्र की बात करें तो कह रहे कि पुत्र है वो छह वर्ष का है, पुत्र की आयु छह वर्ष है तो पिता की कितनी होगी दोस्तों? तीस वर्ष होगी। कह रहा है कि कितने वर्ष बाद वह अपने पुत्र से चार गुना बड़ा होगा। तो आप रख के देख लीजिए, पांच रखेंगे पैंतीस, यहां पे ग्यारह, ग्यारह का चार गुना नहीं, यहां पे छह रखेंगे, छह रखेंगे नहीं आएगा, बारह का तीन गुना होता है, यहां पे चौंतीस नहीं आएगा, तो आंसर एक ही आंसर आएगा ऑप्शन डी। जब दो वर्ष बाद आप चेक करेंगे तो पिता हो जाएगा बत्तीस साल का और पुत्र हो जाएगा आठ साल का। तो इस समय केवल दो साल के बाद पिता अपने पुत्र की आयु का चार गुना हो रहा होगा। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन डी इस सवाल का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। आप डायरेक्ट ऑप्शन से कर सकते हैं, ठीक है, कितना टाइम लगता है? कुछ भी नहीं लगता, पुट करके देख लीजिए फटाफट। ये ले अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है, यहां पे कह रहा है कि सेब की जैसी आकृति बनी हुई है और आपको दर्पण है वो एम एन रखा हुआ है। तो सेब की आकृति में आप एक चीज गौर कीजिए, ये हम सेब बना लेते हैं और ये आपको ये ऐसे दे रखा है, ये जो लाइन है ना ये ऐसे जा रही है। जब आप इसको दर्पण में देखेंगे ना दोस्तों तो कोई बदलाव नहीं होगा, बस ये लाइन आगे इधर चली जाएगी। आप ये लाइन को इधर देखिए, जो लेफ्ट जो लेफ्ट में जा रही है नीचे की ओर वो राइट में चली जाएगी, क्योंकि जब भी आप दर्पण में कोई आकृति को देखते हैं तो टॉप और बॉटम तो सेम रहते हैं, टॉप और बॉटम में कोई चेंज नहीं होता, केवल लेफ्ट और राइट का चेंज आता है। जो आपका लेफ्ट है वो राइट नजर आता है और जो राइट है वो लेफ्ट हो जाता है। तो यहां पे हम केवल इस हिंट के आधार पर सवाल को सोल्व कर सकते हैं कि ये जो पट्टी है ये लेफ्ट की ओर जा रही है, तो जब इसको दर्पण में देखेंगे तो ये राइट की ओर झुकी हुई नजर आएगी। तो ऐसा किसमें दिया गया है? केवल ऑप्शन ए में दिया गया है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए इस सवाल का क्या होगा? आंसर होगा। अगला सवाल देख लीजिए, ये भी यही कर लेते हैं। अगली आकृति में दर्पण है वो यहां पे लगा हुआ और आकृति इस तरफ है, ठीक है। तो ये फूल जैसी आकृति है, आप इस घुमाव को देखिए, ये जो घुमाव दे रखा है ये, ठीक है, फूल पूरा बनाने की आवश्यकता नहीं है, ऐसा ये फूल बना हुआ है, ठीक है। तो आप ये घुमाव देख लीजिए, दर्पण है, अच्छा यहां से कट है, ये वाली, ठीक है, दर्पण है वो ये लगाओ, तो आपको आकृति इधर से उठा के यहां पे लानी है। बात आगे समझ में? दर्पण क्या है वो लेफ्ट की ओर लगा हुआ है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, केवल एक कंसेप्ट लगता है राइट और लेफ्ट का। तो ये जो लाइन, जो ये पट्टी राइट की ओर घुमी हुई है ना, ये चली जाएगी कहां दोस्तों? अच्छा ये घुमाव लेफ्ट की ओर है तो घुमाव आएगा राइट की ओर, ऐसे आएगी ये पट्टी, और ये आपकी जो पट्टी ऐसे थी ऐसे आ जाएगी, ठीक है। और ये जो घुमाव है ये आपका ऐसे नजर आएगा। तो केवल आप इस हिंट के आधार पर सोल्व कर सकते हैं, केवल ऑप्शन सी में ऐसा दिया गया है, ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। केवल ऑप्शन सी में यह बात दे रखी है कि राइट है, जो राइट की ओर पत्ती बनी हुई है वो लेफ्ट की ओर होनी चाहिए ओरिजिनल आकृति में, तो वो केवल ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी ही आपका आंसर हो जाता है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो अगला सवाल देखिए स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है, ये भी दर्पण प्रतिबिंब का सवाल है। तो आप इस दर्पण प्रतिबिंब में ये जो आकृति बनी हुई है इसमें भी लेफ्ट की ओर जाना है आपको। दर्पण है वो यहां लगा हुआ है, दर्पण है वो ये लगा हुआ है, आकृति इस तरह बनी हुई है, ये आकृति आपकी बनी हुई है। और इसमें आकृति क्या है दोस्तों, इस प्रकार से बना हुआ है, ठीक है, ये और फिर ये। तो आप यहां पे बस इस चीज पे गौर कीजिए, जिसके टोपी है ना, ये जो वाली वाली ये जो है ना, ये ये बना हुआ है, इसके सर पर ये लाइन में मिटा देता हूं, इसका कोई मतलब नहीं है, मैंने वैसे बना दिया, ठीक है। ये जो पट्टी बनी हुई है ना इसके सिर पे, अरे ये इस प्रकार का तो बना हुआ है, ये इस प्रकार से कोई आकृति है ये, ठीक है, ये है, ये है, ये। तो ये जो आकृति लेफ्ट की ओर झुकी हुई है ये राइट की ओर हो जाएगी। जब आप इसको दर्पण की ओरिजिनल आकृति में चेंज करेंगे तो ये यहां पे लेफ्ट की ओर झुकी हुई है तो ये राइट में आ जाएगी। यानी केवल आप ये चेक कीजिए कि ये जो आकृति है ये ऊपर वाली, ये लेफ्ट की ओर आ जानी चाहिए ऐसे, और ये यहां पे ऐसे बन जाएगा, ठीक है, और ये ऐसे, ऐसा कुछ आकृति बनेगी। तो ऐसा किसमें दिया गया दोस्तों, केवल ऑप्शन सी में दे रखा है। ए, बी और डी में तो लेफ्ट की ओर ही झुके हुए हैं, जबकि ये राइट की ओर जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो केवल ऑप्शन सी में ऐसा दे रखा है, तो ऑप्शन सी ही आपका आंसर हो जाता है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। तो क्वेश्चन नंबर 20 में क्या दे रखा है दोस्तों, दे गई आकृति में श्रृंखला की लुप्त आकृति को आपको चेक करना है। तो यहां पे क्या था दोस्तों, पहले क्या था, ट्रायंगल था, ट्रायंगल का एक कॉर्नर ब्लैक था, फिर ऊपर तो ट्रायंगल बना हुआ था, क्रॉस में नीचे और ट्रायंगल बना दिया, ये ये क्रॉस था, एक और क्रॉस कर दिया। अब आगे क्या दे रखा है दोस्तों, ये चतुर्भुज है, एक ये कॉर्नर आपका ब्लैक है, ये कॉर्नर ब्लैक है। आगे जाएंगे तो एक और जो है ना, इसका अपोजिट करना है, तो इसका जब आप अपोजिट करेंगे तो ये कॉर्नर भी ब्लैक हो जाएगा, ये भी ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। और ऐसा दिया गया केवल ऑप्शन बी में, यानी क्रॉस में भी होना चाहिए, इस प्रकार से कट होना चाहिए। तो ऑप्शन बी इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। देखो पहली आकृति में एक कॉर्नर ब्लैक था, दूसरी में दो हुआ।
तीसरी में यानी पहले का डबल, तो यहाँ पे दो कॉर्नर थे तो अगली जो आकृति आएगी उसमें चार कॉर्नर ब्लैक होनी चाहिए, केवल ऑप्शन बी में ऐसा दिया गया है, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है आपको सवाल समझ में आया होगा। अगला सवाल देखिए, आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, मिसिंग नंबर का सवाल है, बताइए क्या आएगा दोस्तों यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिखने की मुझे आवश्यकता नहीं है, लेकिन ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है क्वेश्चन लिखने में, तो लिख देते हैं ताकि मुझे भी समझाने में मजा आए थोड़ा सा। ठीक है, पाँच छः है, तीन सौ इकतालीस है, यहाँ पे सात आठ है और आठ सौ पचपन है, और यहाँ पे नौ है, दस और क्वेश्चन मार्क है। अब आपसे पूछा है मिसिंग नंबर के यहाँ पे स्थान पे कौन सा नंबर आएगा। तो देखिए पांच संख्या तीस होते हैं, सात, ये तो बहुत बड़ी संख्याएं हैं ना, तो बड़ी संख्या आपको क्लियरली नजर आ रहा है, मल्टीपल तो नहीं है, तो आप इनका स्क्वायर करेंगे तो बहुत पच्चीस और छत्तीस बहुत छोटा नंबर, आप क्यूब कर लीजिए, पांच का क्यूब करिए, छह का क्यूब कीजिए, पांच का क्यूब आता है एक सौ पच्चीस, छह का क्यूब आएगा दो सौ सोलह। क्या आप एक सौ पच्चीस में दो सौ सोलह जोड़ेंगे तो क्या तीन सौ इकतालीस आएगा? डेफिनेटली आएगा। इसी प्रकार से अगला करके देख लीजिए, सात का क्यूब कीजिए, आठ का क्यूब कीजिए, सात का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस प्लस में पांच सौ बारह, जोड़ेंगे तो आठ सौ पिचासी आपको नजर आएगा दोस्तों। ठीक है, यहां पे आगे जाएंगे तो नौ का क्यूब कीजिए और दस का क्यूब कीजिए, तो नौ का क्यूब सात सौ उनतीस होगा, दस का क्यूब एक हजार होगा, तो यहां पे आएगा आंसर सत्रह सौ उनतीस, एक हजार सात सौ उनतीस इस सवाल का क्या हो जाएगा दोस्तों, परम सत्य आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी में ऐसा दे रखा है, तो यही इस सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही आसान सवाल है मिसिंग नंबर का, बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों। ठीक है, इस प्रकार के अगर सवाल आते हैं तो ये आपके लिए बोनस है, और वैसे भी इसी प्रकार के सवाल आने वाले हैं, पच्चीस में से पच्चीस तो आराम से जिस बच्चे ने थोड़ा सा भी रीजनिंग पढ़ा है करके आ जाएगा दोस्तों। तो यहां पे देखिए, तो यहां पे भी बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है दोस्तों। ठीक है, इस प्रकार से क्रॉस में दे रखा है, यहां पे तीन है, ये सत्ताईस है। ठीक है, आगे दो दे रखा है, यहां पे आठ है। ठीक है, तो चार का पूछा है, यहां पे क्या आएगा। तो एक बात बताइए, तीन का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस ही यहां पे लिखा हुआ है, दो का क्यूब कितना होता है, आठ ही यहां पे लिखा हुआ है, तो चार का क्यूब कितना आएगा, चौसठ। तो सिक्सटी फोर इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, कुछ भी दम नहीं है सवाल में। ठीक है, अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है, दिए गए आरेख में वर्त है वो मजबूत आदमियों को दर्शाता है, जो वर्त है वो मजबूत को दर्शाता है, वर्ग है वो छोटे आदमियों को दर्शाता है, त्रिभुज सैनिक अधिकारियों को दर्शाता है। कौन सा क्षेत्र सैनिक अधिकारियों को दर्शाता है जो छोटे तो हैं लेकिन मजबूत नहीं है? यानी आपको ऐसा नंबर देखना है जो त्रिभुज और वर्ग में कॉमन है लेकिन वृत्त में कॉमन नहीं है। ऐसा नंबर जो त्रिभुज वर्ग दोनों में है लेकिन वृत्त को शेयर नहीं करता है, तो ऐसा नंबर कौन सा है दोस्तों? क्या एक है? नहीं है। क्या तीन है? नहीं है। क्या चा, चार है? नहीं है। केवल एक आंसर आएगा दो। तो दो ऐसे सैनिक हैं जो छोटे हैं लेकिन मजबूत नहीं है, ठीक है। तो दो आएगा यहां पे, यानी ऑप्शन डी इस सवाल का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन डी ही सवाल का आंसर होगा। अगला सवाल देख लीजिए, 24 नंबर सवाल में क्या दे रखा है दोस्तों? आकृति दे रखी है, कौन सी आकृति यहां पे भिन्न है? तो अगर हम पहली आकृति को देखें तो पहली आकृति में कुछ इस प्रकार से लाइन बनी हुई है, यहां पे है, ये इस प्रकार से आ रही है और ये लाइन यहां पे है, ठीक है। लाइन यहां पे नहीं है, कोई बात नहीं है, मतलब ये लाइन यहां पे प्रतिच्छेद कर रही है एक दूसरे को, ठीक है। दूसरे में देखें तो यहां पे अपोजिट है, जिसमें तो कोई बदलाव ही नहीं है, ठीक है। तीसरे में देखें तो इस प्रकार से ये भी यहां पे क्रॉस में कर रही है, यानी लाइन एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है किसी न किसी प्रकार से। लेकिन ऑप्शन डी में देखें तो ऑप्शन डी में टी तो बना हुआ है लेकिन ये लाइन ये प्रतिच्छेद नहीं कर रही है, तो ऑप्शन डी ही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अच्छा, 25 नंबर क्वेश्चन को देखें, थोड़ा डिस्टर्बेंस है, ठीक है, थोड़ा सा सॉरी चाहेंगे उसके लिए। 25 नंबर क्वेश्चन में देखें तो यहां पे आपको क्लियरली नजर आ रहा है जो नंबर 4 आकृति है जिसमें आपको पेपर ये काट कर दिखाया गया है, जो कि फूल जैसी आकृति है, इस प्रकार से जो आकृति है, जब आप इसको ओपन करेंगे तो यही आकृति यहां पे बनेगी, ठीक है, यही आकृति यहां पे बनेगी। जब आप इसको ऐसे ओपन करेंगे तो यही आकृति आपकी यहां पे भी बन जाएगी, ठीक है दोस्तों, यहां पे भी बन जाएगी। और ऐसा किसमें दिया गया है? केवल ऑप्शन यहां पे ए में दिया गया है, ऑप्शन ए, क्योंकि सी में देखिए, सी में ऐसा नहीं है, ये यहां पे आएगा। ऑप्शन सी में कैसे दे रखा है? यहां पे एक, यहां पे दो, तीन, चार, ऐसे दे रखा है, यहां पे नहीं आएगा, ये आएगा एक, दो, तीन और चार, ऐसे क्रम में आएगा। तो ऑप्शन ए ही सवाल का क्या होगा? आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारा रीजनिंग का आज का मॉक टेस्ट। आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए, और आपने कितना स्कोर किया ये भी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों, ठीक है। और 9 बजे मैथ का मैराथन क्लास में आप सभी जुड़ेंगे, ऐसी हम उम्मीद करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं मैथ की मैराथन क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।